राखी सावन को बिग बॉस के घर के अंदर जिस बात का सबसे ज़्यादा डर था वो बात सामने आ गई है जी हाँ मैं आपको बता दूँ कि राखी सावन ने खुद सामने आकर एक्सेप्ट कर लिया है और अब ये बड़ा सा शौकर दिया है उन्होंने सभी फैंस को और ये कह दिया है कि रितेश उनके हजबन अब नहीं है जी हाँ रितेश और राखी के बीच अब सिर्फर सिर्फ दोस्ती है राखी ने और क्या कुछ कहा है चलिए आपको सब कुछ बताती हूँ राखी सावंथ रिसेटली टाइमस अफ इंडिया को उन्होंने इंटिव्यू दिया और उस इंटिव्यू में जब उनके और रितेश के रिलेशनचिप पर पूछा गया तो वो कहती है कि मैं इस बारे में जादा बात नहीं कर सकती हूँ बढ़ा हम अभी सिर्फ दोस्त है यह बहुत ही बड़ा स्क्रेटमिंट राखी ने पास किया है क्योंकि इसको सुनने के बाद राकी के सारे फैंस काफी शौक हैं क्योंकि जब राखी घर के अंदर थी रितेश बाहर थे उस दौरान रितेश ने कई बार यह कहा था कि वो राखी को कभी नहीं छोड़ेंगे और सर्फित्ता ही नहीं बल्कि रिटेश ने ये भी कहा था कि जो भी लीगल मैटर्स हैं वो उसे जल से जल सौट आउट करेंगे और सौट आउट करने के बाद राखी से लीगली वो शादी करेंगे वेल इस बारे में बात करते हुए आगे जब राखी से पूछा गया कि उनका और रिटेश का रिष्टा बिग बॉस के घर में क्या था उन्होंने का हस्बेन और वाइफ का था उसके आगे वो ये भी कहती हैं कि रिटेश की अगर मैं बात करूंगी आपको बता दू कि राखी इन ये तक कहा कि हर किसी को लगता है कि मैंने हास्बेन हायर किया था बट ऐसा नहीं है let people say anything higher to higher what's up with that but I hope all is well और राकी सावन ने ये जवाब दिया था और कहा था कि अगर लोगों को लगता है कि मैंने हायर किया है तो हायरी सही बठा मैं जानती हूं कि सच गया है तो राख सच लिफ में लेफ मेरी कि लेफ में लेफ मेव में कर यहाँपे सर Madam दोनो यहाँपे दोव हैराकी शॉलंस प्रपम अध तुम हमारे लिए विनर हो, we love you and happy birthday to you.